चलिए आज बनाते हैं सोयाबीन और चना दाल का बहुत ही स्वादिष्ट तड़का दाल। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें, सभी को पसंद आएंगे। हमारी वीडियो आपको हेल्पफुल लगेंगे तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा। बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा जिससे हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। तो चलिए सोयाबीन और चना दाल का तड़का बनाना हम शुरू करते हैं। हमें एक कटोरी चना दाल को तीन से चार घंटे के लिए भिगो देना है। ये अच्छे से भीग चुके हैं। अभी हमें ग्राइंडर जार में एक बड़ा साइज का रफली कटा हुआ टमाटर डालना है। आधा इंच जितना हमें अदरक को डाल देना है और अभी हमें इसमें डाल देना है हरी मिर्च। आप हरी मिर्च को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मैं तीन हरी मिर्च डाली हूँ। छः से सात लहसुन के कलियों को डालना है। इसे हमें बारीक पीस लेना है। कढ़ाई में हमें एक गिलास पानी डालना है। पानी गर्म हो चुके हैं। हमें एक दस वाला सोयाबीन को डालकर इसे बॉईल कर लेना है। उसके बाद निकाल कर पानी निचोड़ लेना है। कढ़ाई में डाल देना है दो से तीन चम्मच जितना तेल को। तेल अच्छा गर्म होने के बाद चारों साइड इस तरीके से फैला लेना है, जिससे ये कढ़ाई में चिपकते नहीं है और तेल को अच्छे से गर्म होने देना है। तेल गर्म हो चुकी है। अभी हमें इसमें सोयाबीन को डाल देना है और अभी हमें इसे चलाते हुए भूनना है जब तक इसमें गोल्डन कलर ना आ जाए। थोड़े थोड़े देर में हमें सोयाबीन को चला लेना है। ये छोटा वाला सोयाबीन है, आप बड़ा वाला भी ले सकते हैं। ये भून चुके हैं तो अभी हमें इसे निकाल लेना है और वापस कढ़ाई में चार से पाँच चम्मच तेल डालना है। आधी छोटी चम्मच जीरा, कुछ खड़े मसाले डालना है जैसे दालचीनी, लौंग, काली मिर्च, तेज़पत्ता। इसके बाद हमें इसमें डाल देना है दो मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज। हमें इसे चला लेना है। प्याज को हमें गोल्डन कलर आने तक भूनना है, थोड़े थोड़े देर में चला लेना है। तो अभी आप देख सकते हैं प्याज भून चुके हैं। इसमें हमें पीसे हुए प्यूरी को डाल देना है और अभी हमें मसाले डालना है। एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर, आधी छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक चौथाई छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर। नमक आप अपने स्वाद अनुसार डालें। मैं एक छोटी चम्मच नमक डाली हूँ। अभी हमें इसे चला लेना है और मसाले को हमें धीमे धीमे हीट पर ही भूनना है। जितने अच्छे से आप मसाले को भूनिएगा उतना ही टेस्टी आपका रेसिपी बनकर तैयार होंगे। हमें थोड़े थोड़े देर में मसाले को चला लेना है। हमें मसाले को भूनने में लगभग तीन से चार मिनट का समय लगेगा। तो अभी आप देख सकते हैं मसाले से तेल सेपरेट होने लगे हैं। मसाले अच्छे से भून चुके हैं। अभी हमें इसमें डाल देना है भुने हुए सोयाबीन को। इसे हमें मसाले में मिक्स कर लेना है।
और अभी हमें इसमें डाल देना है भिगोया हुआ जो दाल है उसे छान कर। भिगोने से दाल को पकने में टाइम बहुत ज़्यादा नहीं लगता है, काफ़ी जल्दी ये पक जाते हैं और कढ़ाई में भी पक जाते हैं, इसीलिए मैं दाल को भिगो कर डाली हूँ। हमें इसे लगभग एक से डेढ़ मिनट के लिए भून लेना है, बस हल्का ही भूनना है, थोड़े थोड़े देर में इसे चला लेना है। अभी हमें इसमें डाल देना है पानी। मैं इसमें लगभग साढ़े तीन सौ एम एल जितना पानी डाल रही हूँ। इतने में ही अच्छे से पक जाएंगे। आप इसे कुकर में भी एक सीटी लगा सकते हैं। मैं लो हीट पर इसे पकाई हूँ, एकदम धीमे धीमे हीट पर इसे पकाना है। इसे पकने में लगभग सात से आठ मिनट का समय लगेगा। इतने देर में चना दाल अच्छे से सॉफ्ट हो जाती हैं। देख सकते हैं अच्छे से पक चुके हैं। आपका अगर चना दाल ना पका हो तो आप कुकर में एक सीटी लगा सकते हैं। ऊपर से कटा हुआ धनिया पत्ता डाल देना है और अभी हमें इसे चला लेना है। तो देख सकते हैं बहुत ही स्वादिष्ट सोयाबीन और चना दाल का तड़का दाल बनकर तैयार है। आप इसे रोटी, चावल, पराठा के साथ सर्व करें, सभी को पसंद आएंगे। हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, अपने फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा, कमेंट में ज़रूर बताइएगा रेसिपी आपको कैसा लगा। Thank you for watching.